हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। GST में यहाँ पर एक लेटेस्ट जजमेंट जिसमें GST टैक्स पेयर के फेवर में डिसीजन दिया गया है और यहाँ पर GST की रिटर्न को रेक्टिफिकेशन की परमिशन भी दी गई है। उसके अलावा जो अदर सबमिशंस थे जैसे कि रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट, उनको भी अलाउ किया गया है। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, आपको जो कोई भी GST में Notice आ रहे हैं या अगर इस टाइप की कोई भी प्रॉब्लम हो रही है उसमें आपको काफी हेल्प मिलेगी। बिल्कुल लेटेस्ट केस लो है। केस में क्या फैक्ट इस तरह से थे कि जो GSTR 3B return file की गई थी, ठीक है, रिट पिटिशन फाइल की गई है, वो इसलिए फाइल की गई है कि GSTR 3B में कुछ मिस्टेक्स हो गई थी। अब जो GSTR 3B में जो, जो यहाँ पर मिस्टेक हुई थी उसमें यह हुआ था कि CGST, SGST और IGST, इन तीनों में IGST के बजाय यहाँ पर जो है CGST, SGST को कंसीडर कर लिया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर अब GST में कोई ऐसा रूल नहीं है कि सपोज कीजिए आपने अपनी लायबिलिटी को एडजस्ट कर दिया एक बार तो उसका दोबारा से आपको रिफंड मिल जाए, ठीक है। तो उसी को लेकर ये रिट पिटिशन फाइल की गई है और इसमें दो पॉइंट को यहाँ पर कंसीडर किया गया है कि सर जो हमने गलत पेमेंट की है अगर एडजस्टमेंट, तो उसको हमें रिफंड अलाउड किया जाए, या फिर हमारी जो एडजस्टमेंट है उसको अलाउ किया जाए, मतलब रिकंसिलेशन में टैक्स जो पेमेंट हुआ है उसको अलाउड कर दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर इस टाइप की पिटिशन फाइल की गई है, पिटिशन अलाउ भी की गई है। अब यहाँ पर देखिए पॉइंट टू पॉइंट मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगा, समझिएगा। हो सकता है कि आपके काफी सारे ऐसे केसेस हों जो उससे मिलते जुलते हों, तो आपको काफी हेल्प मिलेगी अपने Notice को जो Reply है उनको भी ड्राफ्ट करने में। और इस वाले केस लो की हेल्प से आपको यहाँ पर रिकमेंड भी आप कर सकते हैं कि सर देखिए यहाँ पर जो है इस टाइप का ये जजमेंट है तो इसको आप रेफर कर सकते हैं, ठीक है। हालांकि GSTR 3B की या GST return की रेक्टिफिकेशन को लेकर काफी सारी रिट पिटिशन फाइल्ड है ऑलरेडी, और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी इसके रिगार्डिंग जो है Notice इशू किया है जिसमें Reply करना है फाइनेंस मिनिस्ट्री को, तो वो वाला केस लो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर क्या है, काफी सारे ऐसे केस लॉज हैं जो कि GST में टैक्स पेयर के फेवर में आ रहे हैं और वहां पर अलाउड किया जा रहा है। तो अब यहाँ पर जिसने अगर रिट पिटिशन फाइल की तो उसको तो अलाउड कर दिया गया, बाकी टैक्स पेयर का क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर जो पहले पॉइंट में जो रिट की कंसीडर करने की जो डिमांड है वो इस टाइप से है, to rectify, to permit to rectify the mistake in form GSTR 3B by accounting input tax credit as IGST instead of SGST and CGST, ठीक है। तो यहाँ पर यह कहा गया है कि सर हमें परमिशन दे दीजिए कि हम अपने इनपुट टैक्स क्रेडिट को सही क्लेम कर लें कि हमने जो है CGST या GST का क्लेम लिया है वो IGST का हम क्लेम कर पाए, ठीक है।
अब सेकंड पॉइंट में क्या कहा गया है, to permit the petitioner. Petitioner कौन है? जिसने रिट पिटिशन फाइल की है कि सर यहाँ पर जो आ, मेरे से गलती हो गई है GST की रिटर्न्स में, उसमें मेरे अगेंस्ट में ऑर्डर पास कर दिया गया है और मुझे यहाँ पर ये परमिशन नहीं दी जा रही है कि मैं रिटर्न को रेक्टिफाई कर सकूं जो मैंने टैक्स लिए हैं। देखिए टैक्स की पेमेंट तो यहाँ पर हुई है, बट यहाँ पर इनपुट टैक्स क्रेडिट रॉन्ग ले लिया गया। अब रॉन्गली में क्या हुआ है कि यहाँ पर जो है आईजीएसटी की जगह पे सीजीएसटी एसजीएसटी क्रेडिट ले लिया गया है, जो कि गलत है। फिर उसके बाद कहा है कि सर उसके बाद जो है to permit the petitioner to refund IGST input tax credit and thereafter adjust the same toward SGST and CGST liability. तो इसके लिए भी परमिशन की रिक्वायर्ड की गई है कि सर आईजीएसटी का जो है जो उसको हमें रिफंड दे दीजिए ताकि हम उसको जो है एसजीएसटी और सीजीएसटी की लाइबिलिटी से एडजस्ट कर सकें, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर क्या दिक्कत है मैं आपको बता देता हूँ, जो सीजीएसटी एसजीएसटी है वो आपस में अलाउड नहीं होते हैं, ठीक है। और इसकी भी एक प्रॉपर एडजस्टमेंट के रूल्स हैं कि ये कैसे सेट ऑफ होंगे। जैसे कि पहले अगर बात करें तो वो आईजीएसटी जो है वो आईजीएसटी की अगर आपको पेमेंट करनी है तो आप किसी से भी कर सकते हैं, बट उसकी में क्या है पहले आईजीएसटी से करेंगे, फिर सीजीएसटी से, फिर एसजीएसटी से, ठीक है। इसी तरह से हायरार्की बनी हुई है, सीजीएसटी की जो पेमेंट है पहले सीजीएसटी से होगी, फिर उसके बाद आईजीएसटी से होगी। सीजीएसटी की पेमेंट को आप एसजीएसटी से नहीं कर सकते। सेम ऐसा ही है एसजीएसटी में भी, आईजीएसटी एसजीएसटी की जो पेमेंट है पहले एसजीएसटी से होगी, फिर आईजीएसटी से, और उसकी पेमेंट जो है सीजीएसटी से नहीं हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर इस टाइप के अरेंजमेंट्स हैं। अब इसमें क्या दिक्कत है कि अगर आपने कोई गलत क्रेडिट क्लेम कर लिया, ठीक है, तो आपको जो है सपोज कीजिए आपने सीजीएसटी या जीएसटी का यहाँ पर क्लेम कर लिया, तो रूल्स में ये लिखा हुआ है कि आप जो है अगर आपने गलत क्रेडिट क्लेम कर लिया है तो आप इसका टैक्स जमा करेंगे, बट इसमें इंटरेस्ट की आपको छूट मिल जाती है, इस पर इंटरेस्ट एप्लीकेबल नहीं होता है क्योंकि आपके पास इनपुट तो था और आपने आईजीएसटी की जगह सीजीएसटी एसजीएसटी क्लेम कर लिया और वाइस वर्सा, ठीक है। तो इसमें क्या है कि अगर आपने आईजीएसटी यहाँ पर जो है सीजीएसटी एसजीएसटी की गलत क्लेमिंग कर ली है जबकि आपको आईजीएसटी लेना था, तो आप आईजीएसटी का रिफंड क्लेम कर सकते हैं, ये रूल भी अलाउड करता है। तो यहाँ पर ये रिट पिटिशन फाइल की गई है कि सर हमें अमेंडमेंट की तो परमिशन दी जाए, क्योंकि जो लाइबिलिटी ऑलरेडी एडजस्ट हो गई है, सपोज कीजिए आपकी सीजीएसटी एसजीएसटी की लाइबिलिटी थी, ठीक है, अब वो आपने आईजीएसटी की पेमेंट से एडजस्ट कर दी, या आईजीएसटी की लाइबिलिटी थी वो सीजीएसटी एसजीएसटी से एडजस्टमेंट कर दी, जो एडजस्टमेंट ऑलरेडी हो चुकी है अब उसको दोबारा से कैसे चेंज करें, क्योंकि GSTR 3B में रिवीजन का कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। फिर अगली रिट जो है यहाँ पर अगला पॉइंट इस रिट में कहा गया है।
ऑर्डर या directing to the respondent, respondent मतलब department, to reconsider exhibit point number 3 and point number 6। तो पॉइंट नंबर 3 एंड 6 एक बार देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। तो पॉइंट नंबर 3 में लिखा हुआ है एक कॉपी ऑफ द ऑर्डर, ये ऑर्डर जो पास किया गया है फोर्थ रेस्पोंडेंट को, ठीक है। सिक्स में लिखा गया है a true copy of the letter जो कि इशू किया गया था सेकंड रेस्पोंडेंट, ठीक है। यहाँ पर जो है, अ, हायरार्की के अकॉर्डिंग सब चीजें कि पहले जो है प्रॉपर ऑफिसर के पास डिटेल गई, प्रॉपर ऑफिसर ने लेटर इशू कर दिया, उसमें डिमांड कंफर्म, दोबारा से जब इसमें, अ, फाइल की गई फर्दर, उसमें भी यहाँ पर डिमांड को कंफर्म कर दिया गया। तो दो पॉइंट आ गए, तीन, तीसरा पॉइंट मैंने आपको बता दिया। By considering evidence produced by the petitioner, especially in the fact that IGST credit and liability toward CGST and SGST are same, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर यह कहा गया है कि सर ये टैक्स तो जो है, टैक्स की पेमेंट तो ऑलरेडी एडजस्ट हो गई है, तो आईजीएसटी का जो क्रेडिट है उसकी लायबिलिटी है सीजीएसटी एसजीएसटी वो सेम है, बट लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि एक्ट में अलग-अलग सबका मीन्स है। To issue a writ of certiorari और any other appropriate writ to direct the quashing exhibit point number 3 and 6। तो यहाँ पर ये कहा गया है कि सर वो जो ऑर्डर पास किया गया है उसको क्वैश करने के लिए डायरेक्ट किया जाए। पॉइंट नंबर 3 में जो, अ, Notice भेजा गया है क्योंकि ये अनजस्ट है और दूसरा इलीगल भी, ऐसा इसमें रिक्वेस्ट की गई है। And to pass such other appropriate order, कि आप ये ऑर्डर पास करें, डायरेक्शन पास करें जो भी ऑनरेबल कोर्ट को सही लगता है। To dispense with the production of translation, ये तो एक अलग पॉइंट हो गया कि, अ, जो लोकल लैंग्वेज है उसमें भी डॉक्यूमेंट्स का ट्रांसलेशन करवाएँ। अब यहाँ पर ये आर्ग्यूमेंट्स जो की गई हैं कि ये एरर्स हैं, यहाँ पर एरर सबमिट हो गई है GSTR 3B के थ्रू, इसके बेस पर जो है एक असेसमेंट ऑर्डर पास हो गया। अ, पॉइंट नंबर 3 में जो अभी हमने ऑर्डर देखा है, petitioner made representation on twenty first of October 2023 in exhibit point number 4। यहाँ पर इसमें क्या लिखा गया है, एक कॉपी ऑफ द रिप्रेजेंटेशन की रिप्रेजेंटेशन सबमिट की गई बट लेकिन वो अलाउड नहीं हुई, क्योंकि अलाउड कैसे होगी जब थ्री बी तो ऑलरेडी फाइल्ड हो चुकी है, ठीक है। तो मैंने 4 आपको बता दिया है। For rectifying the mistake and error which results in passing the impugned assessment order. अब ये कहा, कहा गया है कि सर ये क्वेस्ट की जा रही है कि इम्पंज ऑर्डर को आप जो है क्वेस्ट कर दें। We further submit that a direction may be given to the third respondent to treat the representation. और ये भी कहा गया है कि सर जो रिप्रेजेंटेशन सबमिट कर रहे हैं हम रेक्टिफिकेशन एप्लीकेशन उसको अलाउ कर दिया जाए, ठीक है। Government pleader does not have any objection to the said prayer. तो इसके रिगार्डिंग जो है गवर्नमेंट की तरफ से जो लर्न काउंसिल है उन्होंने कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं किया। In the view of thereof the present writ petition is disposed of with the direction. अब ये जो रिट पिटिशन है अलाउ कर दिया गया और डायरेक्ट किया गया टू द थर्ड रेस्पोंडेंट को to consider exhibit point number 4 and 5। में क्या है कि यहाँ पर फोर में क्या है रिप्रेजेंटेशन और फाइव में क्या है copy of goods and service tax liability and ITC comparison along with details of bills as per GSTR two A. तो पूरी डिटेल्स भी दे रहे हैं तो उसको कहा है कि आप इनको कंसीडर करें, ठीक है। As a rectification application filed by the petitioner assessee and pass necessary order, कि ये कंसीडर करें, उसके बाद ऑर्डर पास करें in accordance with the law after giving an opportunity the petitioner. The order should be passed on point five, four and five preferably within a period of two month. Two months का यहाँ पर टाइम लिमिट दी गई है। तो यहाँ पर क्या है, इस एसएससी के केस में तो ये चीज अलाउड कर दी गई है, बट लेकिन जनरली सबको इसका बेनिफिट तभी मिलेगा जब ये जो है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से पास होगा या फिर कोई ऐसा लॉ आएगा ताकि ये चीजें कंफर्म कर दी जाएगी, रिटर्न में रेक्टिफिकेशन अलाउड किया जाए। क्योंकि एक बार इसमें थ्री बी में केवल इनपुट से एडजस्टमेंट का ही पॉइंट नहीं है, इसमें काफी ऐसे पॉइंट्स हैं ऐसे एस टी आर वन हो या थ्री बी हो, तो उसमें रेस्ट्रिक्शन है कि आप ये पर्टिकुलर एक्टिविटी एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट तक कर सकते हैं। तो टाइम लिमिट को लेकर भी यहाँ पर फाइट की जा रही है, उसके लिए भी अभी लेटेस्ट लॉ मैं अपलोड करूंगा, आप वीडियो जरूर देखिएगा। लेटेस्ट एक केस लॉ है वो भी एसएससी के फेवर में आया है। तो मोस्टली जो भी केसेस हैं वो ऑनरेबल कोर्ट्स के एसएससी के फेवर में जा रहे हैं। उसके लिए डिपार्टमेंट ने एसएलपी भी फाइल की है, बट लेकिन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एसएलपी को डिसअलाउ कर दिया और यहाँ पर Notice भी भेजे हैं, डिपार्टमेंट को भी Notice इशू किए गए हैं। तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा। उनसे, इसका, ये चीज ये चीज कंफर्म करने के लिए कहा गया है कि ऐसा क्यों लिखा गया है, ठीक है। इसी टाइप के काफी सारे वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं, आप गूगल पर या यूट्यूब पर सर्च करेंगे CA Puneet Jain के नाम से आपको चैनल मिलेगा। यहाँ पर Income Tax GST के काफी सारे वीडियोज हैं, latest update filing process uploaded है और यहाँ पर मैंने एक प्लेलिस्ट भी बनाई है जिसमें लेटेस्ट जजमेंट भी अपलोडेड है, Notice के Reply करने का तरीका। तो आप वीडियो जरूर देखिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशनल है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें या नहीं करें, पर वीडियो जरूर देखें। ये वीडियो देखने के लिए thank you.